नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अभी हम लोगों के मानव शरीर यानी Human Body, इससे रिलेटेड फोर्टी क्वेश्चन देखने वाले हैं और ये सारे ही क्वेश्चन जो है रेलवे के एग्जाम में सबसे ज़्यादा बार पूछे गए हैं, ठीक है। और आने वाले दिनों में भी ये क्वेश्चन पूछा ही जाएगा, तो आप इन एक एक क्वेश्चन को रट लीजिए। उससे पहले चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर, जो पास वाले घंटे का निशान है इसे भी ऑन कर दें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, चर्बी को हजम करने में जो पित्त द्रव सहायता करता है वह स्रावित होता है। तो देखिए ये स्रावित होता है जिगर से, जिगर यानी यकृत से स्रावित होता है, ठीक है। इसके अलावा भोजन ग्रहण करने के बाद इंसुलिन का उत्पादन किसके द्वारा किया जाता है? तो देखिए भोजन ग्रहण करने के बाद इंसुलिन का जो उत्पादन किया जाता है तो ये अग्न्याशय के द्वारा जो है किया जाता है, ठीक है। और इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो देखिए इंसुलिन की खोज जो है ये बैटिंग और बेस्ट के द्वारा जो है किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है, अम्ल का स्वाद कैसा होता है? तो देखिए अम्ल का जो स्वाद होता है तो ये होता है खट्टा, ठीक है। तो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। अम्ल किसे बोला जाता है? तो देखिए अम्ल जो है वे पदार्थ है जो खट्टे होते हैं तथा नीले लिटमस को लाल कर देते हैं, क्या कहलाते हैं? तो ये अम्ल कहलाते हैं, ठीक है। और अम्ल जो है दो प्रकार के होते हैं, पहला कार्बनिक अम्ल और दूसरा जो है खनिज अम्ल। कार्बनिक अम्ल जो जीवित स्रोत से प्राप्त होते हैं जैसे कि एसिटिक अम्ल, सिट्रिक अम्ल और मैलिक अम्ल, ठीक है। ये क्या है? तो ये कार्बनिक अम्ल है, ठीक है। और दूसरा जो है खनिज अम्ल जो अजीवित स्रोत से प्राप्त होते हैं जैसे कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल और सल्फ्यूरिक अम्ल, ठीक है। ये क्या है? तो ये खनिज अम्ल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, तत्काल ऊर्जा के लिए एक खिलाड़ी को क्या दिया जाना आवश्यक होता है? तो देखिए तत्काल ऊर्जा के लिए एक खिलाड़ी को ये कार्बोहाइड्रेट जो है दिया जाना आवश्यक होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार है, कार्बोहाइड्रेट मानव शरीर में किस रूप में टूटता है? तो देखिए कार्बोहाइड्रेट मानव शरीर में ये ग्लूकोज के रूप में जो है टूटता है, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच है, पित्त स्रावित होता है। तो देखिए पित्त जो है ये लीवर यानी यकृत से स्रावित होता है, ठीक है। तो यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता खास होती है? तो देखिए पेट में भोजन को पचाने के लिए ये एंजाइम की जो आवश्यकता होती है ये खास होती है, ठीक है। तो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित करें। तो देखिए यहाँ पर जो पहला दिया गया है कार्बोहाइड्रेट, तो ये किससे संबंधित है? तो देखिए कार्बोहाइड्रेट जो है ये स्टार्च से संबंधित है, ठीक है। एंजाइम पेप्सिन से संबंधित है, ठीक है। हार्मोन किससे संबंधित है? तो देखिए हार्मोन जो है ये प्रोजेस्ट्रॉन से संबंधित है, ठीक है। और प्रोटीन जो है ये केराटिन से संबंधित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से किस अम्ल की उपस्थिति हमारे पेट में होती है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की जो उपस्थिति होती है तो ये हमारे पेट में होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भोजन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग में प्रारंभ होता है? तो देखिए भोजन का जो पाचन प्रारंभ होता है तो ये मुंह से प्रारंभ होता है, ठीक है। इसके अलावा मनुष्य की जो पाचन नली होती है तो ये कितने फीट लंबी होती है? तो ये बत्तीस फीट जो है लंबी होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मनुष्य के पाचक तंत्र का भाग है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अग्न्याशय जो है ये मनुष्य के पाचक तंत्र का जो है भाग है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित में से किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुंह में पाचन होता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, कार्बोहाइड्रेट का जो पाचन होता है तो ये सबसे पहले मुंह में होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, मनुष्य को रोटी चबाने पर मीठी क्यों लगती है? तो देखिए इसका जो कारण है वो है कार्बोहाइड्रेट, ये शक्कर में परिवर्त परिवर्तित हो जाता है, इसी कारण से जो है मनुष्य को रोटी चबाने पर जो है मीठी लगती है, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, मनुष्य के शरीर में अधिकांश भोजन मुख्यतः कहाँ पर पचता है? तो देखिए मनुष्य के शरीर में अधिकांश जो भोजन होता है तो ये छोटी आंत में पचता है, ठीक है। तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, इंसुलिन निम्नलिखित में मनुष्य किस अंग से निकलता है? तो देखिए ये तो बता ही चुके हैं कि इंसुलिन जो है ये पैंक्रियाज यानी अग्न्याशय से निकलता है, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, अग्न्याशय को पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन निम्नलिखित में से कौन सा है? तो देखिए अग्न्याशय को पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला जो हार्मोन है तो ये है कौन सा हार्मोन है? तो ये सिक्रेटिन हार्मोन है, ठीक है। तो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, मनुष्य निम्नलिखित में से किस अंग के बिना भी कार्य कर सकता है? तो देखिए मनुष्य जो है ये टॉन्सिल के बिना भी जो है कार्य कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, वह अंग जो मानव शरीर में पित्त उत्पन्न करता है। तो देखिए मानव शरीर में पित्त जो है ये यकृत उत्पन्न करता है, ठीक है। तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है, निम्नलिखित में से किस अंग में सर्वाधिक कोलेस्ट्रॉल उत्पादित होता है? तो देखिए सर्वाधिक कोलेस्ट्रॉल का उत्पादन जो है ये यकृत यानी लीवर में होता है, ठीक है। इसके अलावा मानव शरीर सॉरी मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर कितना होता है? तो देखिए मानव रुधिर में जो कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर होता है तो होता है 180 से 200 mg होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 है, मानव रुधिर में भोजन के पाचन के संदर्भ में लाइपेज का स्राव कहाँ पर होता है? तो देखिए लाइपेज का जो स्राव होता है तो ये होता है यकृत में, ठीक है। तो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, ग्रसिका एक नली है जो जो कि डैश भी कहलाती है। तो देखिए इसको जो है आहार नली बोला जाता है, ठीक है। ग्रसिका को क्या बोला जाता है? इसको जो है आहार नली बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, निम्नलिखित एंजाइमों में से कौन सा सामान्यतः वयस्क मनुष्य में विद्यमान नहीं है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, रेनिन जो है ये सामान्यतः वयस्क मनुष्य में जो है विद्यमान नहीं है, ठीक है। इसके अलावा दूध को दही में स्कंदित करने वाला एंजाइम कौन सा है? तो देखिए दूध को दही में स्कंदित करने वाला जो एंजाइम है वो है रेनिन एंजाइम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, प्रतिवर्ती क्रिया का प्रतिवर्ती क्रिया का केंद्र है। तो देखिए प्रतिवर्ती क्रिया का जो केंद्र है वो है स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, लार की प्रकृति कैसी होती है? तो देखिए लार की जो प्रकृति होती है तो ये अम्लीय होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, एंजाइम मूल रूप से क्या है? तो देखिए एंजाइम जो है ये मूल रूप से प्रोटीन है, ठीक है। तो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सा रस भोजन का पाचन करता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, पित्त रस जो है ये भोजन का जो है पाचन करता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, पाचित भोजन निम्नलिखित में से किसके द्वारा अवशोषित किया जाता है? तो देखिए पाचित जो भोजन होता है तो ये क्षुद्रांत्रा के द्वारा जो है अवशोषित किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, अधिकतर पोषक तत्व रक्त में अवशोषित किए जाते हैं। तो देखिए अधिकतर पोषक तत्व जो है ये रक्त में छोटी आंत में जो है अवशोषित किए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, पाचन के रसों में निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो देखिए पाचन के रसों में ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है पाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, जैविक तंत्र द्वारा उत्पादित और जैविक तंत्र की अभिक्रियाओं को प्रेरित करने की अधि अति साधारण क्षमता क्या कहलाती है? तो ये एंजाइम कहलाती है, ठीक है। जैविक तंत्र द्वारा उत्पादित और जैविक तंत्र की अभिक्रियाओं को प्रेरित करने की अति साधारण क्षमता क्या कहलाती है? तो ये एंजाइम कहलाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीस है, लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं जो इंसुलिन का स्राव करते हैं स्थित होते हैं, तो ये कहाँ पर स्थित होते हैं? अग्न्याशय में स्थित होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, मनुष्य के शरीर में पेशियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो देखिए मनुष्य के शरीर में पेशियों की जो कुल संख्या होती है तो ये छः सौ उनतालीस होती है, ठीक है। तो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, मनुष्य के शरीर की सर्वाधिक शक्तिशाली पेशी कौन सी है? तो देखिए मनुष्य शरीर की जो सर्वाधिक शक्तिशाली पेशी है तो ये है जबड़े की पेशी, ठीक है। तो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, निम्नलिखित में से किसकी पेशियों में स्वास्पंदन का गुण पाया जाता है? तो देखिए स्वास्पंदन का जो गुण पाया जाता है तो ये हृदय की पेशियों में पाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, निम्नलिखित में से किस अम्ल के मांसपेशियों में जमा होने के कारण मनुष्य को थकान महसूस होती है? तो देखिए मनुष्य को थकान जो महसूस होती है तो ये मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल के जमा होने के कारण से होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, नेत्रदान में आँख का कौन सा भाग प्रयुक्त किया जाता है? तो देखिए नेत्रदान में ये कॉर्निया जो है इसको प्रयुक्त किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, नेत्र में प्रयोग सॉरी नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण निम्नलिखित में से किस अंग द्वारा किया जाता है? तो देखिए ये किया जाता है आइरिस के द्वारा, ठीक है। नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? तो ये आइरिस के द्वारा जो है किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, मनुष्य में त्वचा किस स्थान पर सबसे अधिक मोटी होती है? तो देखिए मनुष्य में जो त्वचा होती है तो ये तलवे पर जो है सबसे अधिक मोटी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो देखिए मानव शरीर का जो सबसे बड़ा अंग है वो है चमड़ा, ठीक है। चमड़ा जो है ये मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है जिसको त्वचा बोला जाता है, ठीक है। और त्वचा का जो रंग होता है किसके कारण से होता है? तो ये मेलानिन के कारण से होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, त्वचा की ऊपरी सतह क्या कहलाती है? तो देखिए त्वचा की जो ऊपरी सतह होती है तो इसको क्या बोला जाता है? एपिडर्मिस बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, कशेरुक जंतु के भीतर सॉरी कशेरुक जंतु के शरीर का सर्वाधिक कठोर भाग कौन सा होता है? तो देखिए ऑप्शन है केराटिन, हड्डी, इनेमल या फिर खोपड़ी। तो दोस्तों आप इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब और पास में जो घंटी का निशान है इसे भी ऑन कर दें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.